हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल Hada Vets club में। साथियों आज फिर हम आपके लिए बहुत ही शानदार केस लेकर आए हैं। यह जो बकरी देख रहे हैं इसको क्या हुआ है, इसको हमने क्या Treatment दिया है और इसको हमने कैसे ठीक किया है, इन सब के बारे में आज आपको सटीक जानकारी दी जाएगी। तो आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले आप अपने इस चैनल को Hada Vets club को सब्सक्राइब कर ले ताकि भविष्य में आने वाली हर video की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। और पशुओं से जुड़ी हर तरह की बीमारी का इलाज हम हमारे इस चैनल पे बताते हैं और आपको प्रैक्टिकली दिखाते हैं। तो इसलिए आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो आइए video शुरू करते हैं। साथियों आज हम आपको बताएंगे पशुओं में होने वाली alkalosis बीमारी। साथियों alkalosis वह उसे कहते हैं जब पशुओं में रुमन की पीएच बढ़ जाती है, यानी नॉर्मल रुमन की पीएच छः से सात के बीच होती है। अगर जब रुमन की पीएच सात से ऊपर चली जाए, आठ से नौ हो जाए, तो उस स्थिति को हम alkalosis कहते हैं। यह बीमारी भैंसों में, गायों में और बकरियों में भी हमें देखने को मिलती है। बात करते हैं इसको डायग्नोसिस कैसे किया जाता है। साथियों डायग्नोसिस करने में हमें सर्वप्रथम इसका टेम्परेचर लेना है और टेम्परेचर के बाद हमें इसके दोनों पेट यानी बकरी यानी बकरी के दोनों साइड पेट को हिलाकर हमें देखना है कि किस साइड पर पानी है। अगर पानी लेफ्ट साइड में है या पानी राइट साइड में है। जब पानी बकरी के राइट साइड में हम हिलाते हैं तो अगर हमें पानी की आवाज़ सुनाई देती है राइट साइड में तो हमें पता चलता है कि इस बकरी को alkalosis हुआ है। और यदि बकरी के लेफ्ट साइड में पानी बोलता है तो उसको हम एसिडोसिस बोलते हैं। इन दोनों का Treatment अलग-अलग है। हम आपको एसिडोसिस का Treatment भी अलग video में बताएंगे। आज हम आपको Treatment alkalosis का बताएंगे। साथियों आप जब भी केस देखने जाएं तो उसको डायग्नोसिस अच्छे तरीके से करेंगे तो आपको इलाज करने में बहुत ही सहायता मिलेगी। तो हमने इसको डायग्नोसिस किया है और इसके लेफ्ट साइड में यानी लेफ्ट साइड में नहीं, इसके राइट साइड में पानी है, वहाँ से हमें पता चलता है कि इसको alkalosis हुआ है। आप यदि पेट हिलाकर नहीं देखें तो आप जो लेफ्ट साइड की कोंक रहती है, जिस साइड रुमन रहता है, वहाँ पर आप नीडल डाल के वहाँ से थोड़ा सा पानी निकाल ले और जो पीएच मान ज्ञात करने की जो स्ट्रिप आती है उस पर आप लगाकर चेक भी कर सकते हैं। इसके लिए भी हम अलग से video आपको बना के देंगे कि आपको रुमन की पीएच कैसे नापनी है। इस स्थिति में क्या होता है, जब राइट साइड में पानी बोलता है तो पशु खाना पीना बंद कर देता है और कई बार पशु का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है इस alkalosis बीमारी में। यह मुख्यतः पशुओं के रुमन की बीमारी है, यानी पेट की बीमारी है। यह बीमारी पशुओं में जब ज़्यादा दिन से डीवर्मिंग नहीं करवाते तो उस स्थिति में भी यह हो जाती है। अब बात करते हैं इसका Treatment हमें क्या करना है। जब alkalosis का आपको केस देखने को मिले, जब right side में आपको पानी मिले तो उसको कैसे ठीक किया जाए, उसका Treatment क्या करना है। तो आइए बात करते हैं इसके Treatment की। साथियों, Treatment में सर्वप्रथम हमें यहाँ पर इंजेक्शन लगाना रहता है। इंजेक्शन तो नहीं, यहाँ पर हमें ड्रिप ही लगाना पड़ती है, लेकिन जब पानी कम रहता है तो आप वहाँ पर इंजेक्शन से भी काम चला सकते हैं। लेकिन जब भैंस का केस मिले, जब भैंस को alkalosis हो, तो उस स्थिति में आपको ड्रिप लगाना ही पड़ता है। यहाँ पर हमने इसको डायग्नोसिस किया है, इसके पेट में right side में पानी थोड़ा कम ही बोल रहा है, तो इस स्थिति में हमने ड्रिप को इग्नोर किया है, लेकिन यहाँ पर ड्रिप लगाना ज़रूरी है। इसको हमने इंजेक्शन लगाया सर्वप्रथम, जो मल्टीविटामिन का इंजेक्शन आता है Hivite, यानी Hivite प्लस इंजेक्शन हमने इस बकरी को थ्री एम एल इंट्रामस्कुलरी लगाया है। जो Hivite इंजेक्शन आता है वह हमने इसको थ्री एम एल इंट्रामस्कुलर लगाया है। और इसके अलावा आपको इंजेक्शन लेना है केटासोल, यानी जो बुटाफास्फोनिन साइनाकोबालामिन साल्ट का जो इंजेक्शन आता है केटासोल, ये इंजेक्शन भी आप अपने पशु को यानी इस बकरी को आप तीन से चार एम एल इंट्रामस्कुलरी लगा सकते हैं। इसके अलावा और इसके साथ साथ आप यहाँ पर सी पी एम इंजेक्शन का भी उपयोग कर सकते हैं। हमने यहाँ पर सी पी एम इंजेक्शन इस बकरे को तीन एम एल इंट्रामस्कुलरी लगाया है। यह तो ही इंट्रामस्कुलर की बात। अगर आप किसी बड़ी भैंस का इलाज करते हैं या बड़ी बफेलो का इलाज करते हैं तो इस स्थिति में आप जब ड्रिप लगाते हैं तो आप ड्रिप के अंदर जो विटामिन का इंजेक्शन आता है यानी जो ट्राइबियोट इंजेक्शन आता है वह भी आप शामिल कर सकते हैं। और ट्राइबियोट के अलावा आप न्यूरोकाइंड प्लस वेट इंजेक्शन भी आप अपने पशु को लगा सकते हैं इस alkalosis बीमारी में। यह तो है इंजेक्टेबल। अब इंजेक्टेबल के अलावा आपको यहाँ पर अपने पशुओं को ओरली पिलाने के लिए और खिलाने के लिए भी देना ज़रूरी है alkalosis बीमारी में। आपको यहाँ पर जो रोमन एफएस पाउडर आता है, जो 50-50 ग्राम के पाउच आते हैं, यह आप यहाँ पर एक पाउच सुबह एक पाउच शाम को अपने भैंस को दे सकते हैं। हमने यहाँ पर बकरी है तो इसकी डोज हमने कम करवाई, इनको लिख के दिया है ताकि यह मेडिकल से ला सके। आप यदि बड़ी भैंस का इलाज करते हैं तो वहाँ पर आप इन पाउच को 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम को एक एक पाउच दिला सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आप जो नींबू आते हैं, जो नींबू आते हैं वह भी आप अपने पशु को दिलाएं। हमने यहाँ पर इस बकरी को नींबू दिलाए हैं। आप भी अपने जब भी इलाज करने जाए आपको ऐसा केस मिले तो उस स्थिति में आप अपने पशु को नींबू दिला सकते हैं। यहाँ पर नींबू दिलाना बहुत ही शानदार रिजल्ट आता है नींबुओं का। और अगर आप नींबू दिलाना ना चाहे तो आप जो मेडिकल पे जो जामुन का सिरका मिलता है उसका भी उपयोग यहाँ पर किया जा सकता है, तो आप वह भी अपने पशुओं को दिला सकते हैं ताकि आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिले। साथियों, जब आप हमने जो बताया ये इंजेक्शन लगाते हैं alkalosis बीमारी में, अगर अच्छे से डायग्नोसिस किया है तो आप जब ये Treatment करते हैं तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। और रही बात आपको जो रुमन एफएस पाउडर है यह देना ही बहुत ही ज़रूरी है। यह नहीं दोगे तो आपका पशु ठीक नहीं होगा। तो आप ध्यान रखें कि रुमन के लिए आप चाहे रुमन एफएस पाउडर न दे तो इसके अलावा आप जो भी रुमन को गति को बढ़ाने या रुमन की पीएच को जो समतुल्य करता है, जो रुमन की गति को बराबर करता है, वह पाउडर आप दिला सकते हैं, अदरवाइज़ किसी भी कंपनी का। और आप दिलाना चाहे तो नींबू या हमने फिर वो जामुन का सिरका बताया है, आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं ताकि आपको बेहतर रिजल्ट मिले।
साथियों, हमारे इस चैनल पर हम आपको वह हर चीज़ दिखाएंगे, हम आपको हर इलाज बताएंगे जिसको आपको फ़ायदा मिले, ताकि आप अपने पशुओं को डायग्नोसिस से ठीक से कर पाएँ और आप Treatment भी ठीक से कर पाएँ। तो बने रहिए ऐसे ही नॉलेजेबल हमारे इस चैनल पे पाने के लिए video, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहिए और सब्सक्राइब भी कर ले। धन्यवाद।